विल्कम तो जीवन जोति क्लासेज और मैं हूँ विकेश कुमार तो आज हम जानेंगे सैनिक स्कूल क्लास 9 के एजाम पैटर्न के बारे में सबसे पहले तो हर परते की यर जनवरी के फर्स संडे को सैनिक स्कूल अपना एजाम से लेता है यह फिक्स है यानि जनवरी में जो प 23 जो है वह एट जनवरी को होने वाला है तो इसमें तोटली आपको अबजेक्टिव कोश्चन्स होंगे और इसकी जो बेसेकली कि इस लेवर से वह इसके ऑफिस्यर डेवसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो हम आते हैं कि जो एक अर्मिट एयर है 2023 & 2024 क्लास 9 के लिए उसके एजाम पैटर्न्स क्या रहने वाले हैं तो देखते हैं कि यहां पर सबसे ज़्यादा कोश्चन जो है मैच से पूछे जा रहे हैं ठीक है और सबसे ज़्यादा मैच से कोश्चन पूछने के साथ साथ सबसे आईस मास का भी हो रहा है यानि अकेला 200 मास मैट और 50 मास इंगलीज 50 मास इंटेज लेंज और 50 मास जेनरल साइंस और 50 मास सोशल अस्टडी यानि मैसिमम फोकस कहां होना चाहिए मैच के ऊपर टोटल कोश्चन है 150 लेकिन समझने वाली बात यह है कि क्लास 8 के अंदर हम मैच तो पढ़ लेते हैं साइंस भी पढ़ लेते हैं लेकिन नहीं पढ़ पाते हैं तो यानि इंट्रेजलेंसी हमारे स्कूल के स्लेवस में नहीं होता है ठीक है तो आप इस चैनल पर आप क्लास 9 के पढ़ेंगे कि ओके कि ओक्लास 6 का भी कुछ यह चाहिए वहाँ पर क्लास 6 में टोटल 125 कोच्चन्स होते हैं टीक है कि 125 कोच्चन्स होते हैं 25 कोच्चन्स कम होता है लेकिन यहां पर भी अगर देखा जाया थि मैच्षा यह मार्ट्स है 50 कोच्ण मैच्स के हैं जिसमें 150 150 मार्च्ट इंग्लीज है 50 मास् fik tat जिनरल स्टेटी 50 मास् यानि जो 9 क्लास में है जैनरल साइंस और जैनरल च्डम यानि जैनरल साइंस और सोशल प्रड दो अलग लग दीए हैं टोटल जैनल लग स्टडी तो यह टोटल 300 मास्क के लिए है और क्लास नाइंट का जो टाइम है वो इजाम टाइम 3 आवर्स का है लेकिन क्लास 6 के लिए जो एजाम टाइम है वो ट्यू आवर्स का है तो यह डिफ्रेंस है इसके अंधर ठेके अगर आपको शिलेवस चेक करना हो तो इस वीडियो के दिस्क्रिप्सं में आपको शिलेवस का लिंक मिल जाएगा वहाँ जाके अपशिलेवस चेक कर सकते है Jim ठेके अगर आप क्लास 9 के लिए इक प्रिप्रेशन करना चाते हैं तो यहां पे आपको reading की सारी classes मिलेंगी ओके आज के लिए बस इतना ही Thank you